हेलो प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप सभी। चलिए इस वीडियो में हम समझेंगे Class 6 की worksheet No 28, जो कि 18 Oct 2021 की worksheet है और आज का सब्जेक्ट है बच्चों English. तो सबसे पहले जो हमें यहाँ टॉपिक समझना है वो है Preposition, और ये कौन-कौन सी चीज़ें होती हैं, जैसे कि ऑन। ऑन का मतलब होता है किसी के ऊपर कोई चीज़ रखी हुई है और वो उससे टच है, ठीक है। इन का मतलब होता है किसी भी चीज़ के अंदर कोई दूसरी चीज़ रखी हो, इन मतलब अंदर। ओवर का मतलब होता है कि किसी एक चीज़ के ऊपर दूसरी चीज़ है पर वो टच नहीं है, ठीक है। अंडर का मतलब होता है नीचे, फार का मतलब होता है दूर, नियर का मतलब होता है पास, अप का मतलब ऊपर की साइड और डाउन का मतलब नीचे की तरफ, ठीक है। चलिए अब इसके ब-, अ, ये तो आपको समझ में आ चुका है, इसको बेस लेते हुए आगे के क्वेश्चन को सॉल्व करना है। A preposition is a word used with a noun or a pronoun to show how the person or thing denoted by the noun or pronoun stands in relation to something else. यानी Preposition एक ऐसा वर्ड है जो कि किसी नाउन या प्रोनाउन के साथ यूज़ करता, किया जाता है और ये दिखाता है कि वो जो नाउन या प्रोनाउन है उसका क्या रिलेशनशिप है किसी दूसरी चीज़ के साथ, ठीक है। अब देखो क्वेश्चन नंबर 1 है underline the preposition in the following passage. यहाँ हमें एक पैसेज दे रखा है और हमें पहचानना है कि इनमें कौन-कौन से वर्ड्स हैं जो कि Preposition है, ठीक है। चलिए हम उसे पहचान के उसके नीचे अंडरलाइन करेंगे। Animals like horse, animals, lion etcetera live on land. तो ऑन यहाँ पे Preposition है, यानी कि जो एनिमल्स जैसे हॉर्स है, एलिफेंट है, लॉयन है, ये सब लैंड के ऊपर रहते हैं। Birds fly over houses and trees. जो बर्ड्स हैं वो घर और छत के ऊपर फ्लाई करते हैं। अब देखो ऑन का मतलब है उससे टच है, जो एलिफेंट्स वगैरह हैं वो ज़मीन के ऊपर उससे टच होते हुए रहते हैं, लेकिन जो बर्ड्स हैं वो फ्लाई करती हैं हाउसेस के ऊपर और हाउस के काफ़ी ज़्यादा ऊपर होती है, वो हाउस को टच नहीं करती हैं, इसलिए यहाँ पे वर्ड यूज़ हुआ है over. Fish live in water, जो फिश है वो पानी के अंदर रहती हैं। Some animals make their houses under soil, और कुछ एनिमल्स हैं जो अपने घर को सॉइल के नीचे बनाते हैं। Animals like dog, cat, cow and buffalo etcetera live with man as pets. तो ये जो सारे एनिमल्स यहाँ पे दिखा रखे हैं वो सभी एनिमल, अ, इंसानों के साथ पेट के रूप में रहते हैं। Some animals live near villages, जो कुछ, अ, जानवर हैं वो गांव के पास में रहते हैं, and cities while some other animals live in forest.
Far from noise and crowd. और कुछ एनिमल्स ऐसे हैं जो कि फॉरेस्ट में रहते हैं, जो कि नॉइस और क्राउड से काफ़ी दूर है। तो near, near, in and far, ये सारे भी प्रीपोजिशंस हैं। और जितने वर्ड्स मैंने अंडरलाइन किए हैं वो सारे वर्ड्स आप अंडरलाइन करेंगे क्योंकि ये सारे Preposition हैं। ठीक है, अब हम देखते हैं question number two, choose the correct preposition to complete the sentences. नीचे हमें कुछ सेंटेंसेस दे रखे हैं और उसके सामने ऑप्शंस दे रखे हैं। सही Preposition को चूज़ करके हमें इन सेंटेंसेस को कंप्लीट करना है। क्वेश्चन नंबर वन है, I keep my books dash my bag. तो मैं अपनी बुक्स को अपने बैग के अंदर रखती हूँ, तो इसलिए फर्स्ट में यूज़ होगा इन। ठीक है, क्वेश्चन नंबर टू है, the fan is dash the table. जो फ़ैन है वो टेबल के ऊपर रखा हुआ है। अब अगर इसको मैं टेबल फ़ैन मानूँ तो इसका मतलब टेबल फ़ैन टेबल के ऊपर टच करते हुए रखा है, तो यहाँ पे ऑन आ जाएगा। लेकिन अगर ये टेबल फ़ैन ना हो के दूसरा वाला फ़ैन है तो ओवर आएगा। ठीक है, थर्ड पार्ट है, her toys are lying dash the bed. उसके जो खिलौने हैं वो बेड के ऊपर बिखरे हुए हैं। अब बेड के ऊपर बिखरे हुए हैं तो ऊपर के लिए ऑन यूज़ करेंगे। नेक्स्ट है, the dog was sleeping dash a tree. जो डॉग है वो ट्री के नीचे सो रहा था, तो नीचे के लिए हम यूज़ करते हैं अंडर। ठीक है, उसके बाद नेक्स्ट है, when you look dash you can see stars in the sky. तो इसका मतलब है जब आप ऊपर देखते हैं तो आप ऊपर जो स्काई में स्टार्स हैं वो आप देख पाते हैं। तो ऊपर का मतलब अप, तो इस ब्लैंक में आप लिखेंगे अप। नेक्स्ट है, the baby fell dash suddenly. Baby अचानक से नीचे गिर गया, और नीचे के लिए हम यूज़ करते हैं डाउन, यहाँ पे हम लिखेंगे फिर डाउन। ठीक है, नेक्स्ट है, Delhi is dash from Chennai. जो दिल्ली है वो चेन्नई से दूर है या पास है? तो चेन्नई से दिल्ली काफ़ी दूर है, इसलिए यहाँ पे हम लिखेंगे फार। ठीक है, नेक्स्ट है, my kite was flying dash houses and trees. जो मेरी काइट है वो अलग-अलग घर और जो पेड़ पौधे हैं इनके ऊपर से उड़ रही थी। तो यहाँ पे हम ओवर लिखेंगे, क्योंकि अगर हम ऑन लिखते हैं इसका मतलब कि पेड़ और घर से टकराते हुए कोई पतंग उड़ रही है, पर क्या ऐसा हो सकता है? नहीं हो सकता है। ठीक है, जो काइट है वो घर से बहुत ज़्यादा ऊंचाई पे उड़ती है, इसलिए हम यहाँ पे यूज़ करेंगे ओवर। ठीक है बच्चों, तो ये थी ये थी आज की हमारी English की worksheet एंड I hope आपको ये वर्कशीट बहुत अच्छे से समझ में आ चुकी होगी। एंड अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो इसको ज़रूर लाइक करें, अपने फ्रेंड्स के साथ भी शेयर करें और इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें। Thank you.